किसी दूसरों को बदलने से आसान है खुद को बदलना। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है और हम चर्चा कर रहे हैं Rich dad Poor dad की, जिसे लिखा है रॉबर्ट टी कियोसाकी ने। तो उनके रिच डैड ने उन्हें 10 सेंट हर घंटे की जॉब पर रखा। 10 सेंट बहुत ही कम होते हैं। रॉबर्ट टी कियोसाकी ने वो जॉब छोड़ दी और अपने रिच डैड के पास गए और गुस्से में कहा, मैं इतने कम पैसे पर काम नहीं कर सकता। ये बात सुनकर उनके रिच डैड ने कहा, मुझे खुशी है कि तुम 10 सेंट के लिए काम करने में असंतुष्ट हो। अगर तुम गुस्सा होकर तुम मेरे पास नहीं आते तो कभी भी तुम्हें पैसा बनाने की कला तुम्हें नहीं सिखाता। इस बात से साबित होता है कि तुम पैसा कमाना सीखना चाहते हो। रॉबर्ट टी कियोसाकी अपने डैड की बात बहुत ध्यान से सुन रहे थे। उनके डैड ने कहना जारी रखा, तुम्हें पता है कि गरीबी पैसों की नहीं मन की होती है। इंसान पूरी ज़िंदगी डरते डरते सिर्फ पैसे के लिए काम करता है। मैं कभी नहीं कहूँगा कि तुम पैसों के लिए काम करो। तुम्हें ऐसा काम करना चाहिए कि तुम्हारा पैसा तुम्हारे लिए काम करे। लोग कहते हैं कि मैं समस्या की जड़ हूँ, मैं उन्हें कम पैसे देता हूँ, पर सच तो ये है कि लोग उसी वेतन में काम करते रहना चाहते हैं। वो अपने आप से नहीं पूछते कि वो क्यों उतने पैसे में काम कर रहे हैं। पर अगर वो लोग या तुम इसी तरीके से सोचते रहे कि समस्या की जड़ मैं हूँ, तो ज़िंदगी भर ना वो लोग कुछ सीख पाएंगे ना तुम कुछ सीख पाओगे। आसान क्या है, मुझे बदलना या फिर खुद को बदलना और अपने आप को इस लायक बनाना, क्या उससे अच्छा काम सीख पाए? अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाहते हो तो स्कूल में ही रहो। ये सीखने के लिए और भी बढ़िया जगह है ही नहीं। परंतु अगर ये सीखना चाहते हो कि पैसा तुम्हारे लिए किस तरह से काम करे, तो मैं तुम्हारा रिच डैड तुम्हें ये सिखा सकता हूँ। पर ये तभी संभव होगा, तभी पॉसिबल होगा जब तुम खुद सीखना चाहो। तो तुम सीखने के लिए तैयार हो? रॉबर्ट टी कियोसाकी ने हाँ में सिर हिलाया और फिर रिच डैड ने कहना शुरू किया, देखो बच्चे, जैसे मैंने कहा, सीखने के लिए बहुत कुछ है। पैसे अपने लिए काम कैसे करवाया जाए, ये ज़िंदगी भर चलने वाली पढ़ाई है। मैं पहले से ही जानता हूँ कि मेरी धन संबंधी वाली पढ़ाई ज़िंदगी भर चलेगी और इसकी वजह से ये है कि मैं जितना ज़्यादा जान लेता हूँ उससे भी ज़्यादा मुझे जानने की इच्छा बढ़ती चली जाती है। बहुत कम लोगों को इस बात का एहसास होता है कि असली समस्या पैसे की नहीं है, असली समस्या, असली प्रॉब्लम नॉलेज की है, सोच की है। तो क्या तुम्हारे अंदर सीखने की उतनी ही इच्छा है जितना पहले थी?
इस पर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने कहा, हाँ बिल्कुल, मैं दूसरों की तरह थोड़े हूँ, मैं सीखना चाहता हूँ। तब रिच डैड ने कहना शुरू किया, ठीक है तो कल से फिर तुम काम पर वापस जाओ, पर इस बार मैं तुम्हें कोई तनख्वाह नहीं दूंगा, तुम्हारी तनख्वाह बंद। तुम हर शनिवार तीन घंटे उसी तरह काम करोगे, लेकिन इस बार तुम्हें दस सेंट प्रति घंटे के हिसाब से सैलरी नहीं मिलेगी। तुम्ही ने तो कहा है कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाहते, इसीलिए बदले में मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगा। अपने रिच डैड की बात सुनकर रॉबर्ट टी कियोसाकी बहुत ही कंफ्यूज हो गए। उन्हें समझ ही नहीं आया कि आखिर क्या करें। और अगले तीन हफ्ते तक रॉबर्ट टी कियोसाकी अपने दोस्त माइक के साथ हर शनिवार को मुफ्त में काम करते रहे। काम बहुत परेशानी वाला नहीं था और समय गुजरने के साथ साथ ये आसान भी होता गया। पर उन्हें अफसोस था तो अपने छूटे हुए बेसबॉल गेम्स और कॉमिक्स का, क्योंकि वो अब उसका मज़ा अब नहीं ले सकते थे और साथ ही उन्हें अब पैसे भी नहीं मिल रहे थे। तीसरे हफ्ते दोपहर में रॉबर्ट टी कियोसाकी के रिच डैड उनकी शॉप पर आए, जहां पर वो बच्चे काम करते थे, और उन्हें कहा कि क्या तुम ज़िंदगी भर जो मेरे बाकी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी तरह ही काम करना चाहते हो, डरते ही रहना चाहते हो? मुझे लगता है कि तुम्हारी सैलरी बढ़ा देनी चाहिए, पच्चीस सेंट पर आवर। ये सुनकर वो दोनों मन ही मन बहुत खुश हो गए, पर उन्होंने सामने कुछ नहीं कहा, पर वो चुप रहे। रिच डैड ने थोड़ी देर देखा और कहा, चलो अच्छा, तुम इतने पे खुश नहीं हो, मैं तुम्हारी सैलरी वन डॉलर पर आवर कर देता हूँ। वन डॉलर पर आवर उस समय के हिसाब से कह सकते हैं कि देश का सबसे अमीर बच्चा जो होगा वो भी नहीं कमाता होगा। वो थोड़ी देर चुप रहे और फिर उन्होंने कहा, अच्छा चलो ठीक है, मैं तुम्हारी सैलरी पाँच डॉलर पर आवर कर देता हूँ। ये सैलरी सुनकर उनका मन बार बार कह रहा था, मान लो, मान लो, इससे क्या नहीं खरीदा जा सकता, ढेर सारी कॉमिक्स, ढेर सारी साइकिल्स वगैरह वगैरह। पर वो चुप रहे। उन बच्चों को चुप देख उनके रिच डैड ने कहा, मुझे अच्छा लगा कि तुम लोगों ने लालच नहीं किया, जल्दबाजी नहीं दिखाई, और मैं ये देख सकता हूँ कि तुम इसी तरह मन लगाकर सीखते रहे तो फ्यूचर में पैसे से जुड़ी किसी भी बात के लिए तुम जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लोगे।